जब किसी महिला के पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है और वहां पर सूजन आ जाती है, इसी को पेड़ू में सूजन या फिर पेल्विक इन्फ्लामेशन डिजीज बोला जाता है। इसको सूजन की बीमारी, गर्भाशय में सूजन आ जाना, बच्चेदानी में सूजन आना, नलों में सूजन आना या फिर जो फैलोपियन ट्यूब्स होती हैं उनमें सूजन आ जाती है और जो सर्विक्स होता है उसमें भी इन्फ्लामेशन होने लगता है। हर महीने जिन महिलाओं को पीरियड्स आते हैं, पीरियड्स के दौरान उनको पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है, जिसको मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स बोला जाता है या फिर डाइस्मेनोरिया बोला जाता है। उनको जो पीरियड्स आते हैं रुक रुक कर आते हैं, कम मात्रा में आते हैं और इसके साथ ही कमर में दर्द होता है, वेजाइनल डिस्चार्ज होता है जिससे स्मेल आती है। ये डिस्चार्ज व्हाइटिश या फिर रेड कलर का हो सकता है। भूख ना लगना, खाना खाने की इच्छा ना होना, सुस्ती लगना, चक्कर आना, मुंह में कड़वापन रहना, ये इसके प्रमुख लक्षण हैं। ऐसी महिला जब अपने पार्टनर के पास जाती हैं, इंटीमेट होती हैं, तब उनको इंटरकोर्स के दौरान काफ़ी दर्द होता है और जलन भी होती है। इसके साथ ही और ज़्यादा सूजन आ जाती है, उनकी वेजाइनल स्वेलिंग हो जाती है। जिन महिलाओं को इन्फेक्शन हो जाता है तब उनको फीवर भी आने लगता है। ये फीवर ठंड लगकर आता है। तो जान लेते हैं इसके कॉजेस के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से महिलाओं में ये प्रॉब्लम हो जाती है। दोस्तों, इसका मेन कारण होता है वो होता है इन्फेक्शन। ये इन्फेक्शन बैक्टीरियल हो सकता है, वायरल हो सकता है या फिर फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है। कुछ महिलाओं को पैरासाइटिक इन्फेक्शन भी हो जाता है। जो महिलाएं हाइजीन मेंटेन नहीं रखती, साफ सफाई का ध्यान नहीं रखती हैं या फिर अपने साथी के साथ अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करती हैं, तो ऐसी महिलाओं को भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। अगर कोई महिला मल्टीपल पार्टनर चूज करती है, साथ में रहती है, तो ऐसी महिलाओं को इन्फेक्शन फैलने का चांस ज़्यादा रहता है, तो उनको ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके साथ ही पेल्विक टीबी हो सकती है या फिर पेल्विक कैंसर हो सकता है या फिर सिस्ट गांठ जैसी भी हो सकती है। तो ये कुछ इसके कारण होते हैं जिसकी वजह से महिलाओं में प्रॉब्लम होने लगती है। तो अब जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इसका क्या इलाज करना चाहिए। सबसे पहली बात, आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, जो गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं उनसे आप संपर्क करिए। आप अपने पार्टनर के पास जाते हैं इंटीमेट होने के लिए तो प्रोटेक्शन का यूज करें और इसके साथ ही इन्वेस्टिगेशन के लिए कुछ टेस्ट कराए जाते हैं, जैसे कि यूएसजी यानी कि अल्ट्रासाउंड कराया जाता है पेट के निचले हिस्से का, एक्सरे करा सकते हैं, ब्लड टेस्ट कराए जाते हैं जैसे कि सीबीसी, एलएफटी कराई जाती है या फिर थायराइड का टेस्ट, हार्मोनल टेस्ट भी कराए जाते हैं। उसके बाद इसका ट्रीटमेंट किया जाता है और इसके साथ ही पेशेंट को कुछ दवाएं खाने के लिए दी जाती हैं। इसमें एंटीबायोटिक दी जाती है जैसे कि डॉक्सीसाइक्लिन अच्छा वर्क करती है, इसको सुबह शाम देते हैं। इसके साथ में मेट्रोनिडाजोल 400 सौ एम जी की एक गोली दिन में 3 बार देते हैं। अगर दर्द है, सूजन है तो जीरो डाल इस सुबह शाम या फिर जरूरत पड़ने पर इस मेडिसिन को दे सकते हैं। और इसके साथ ही फ्लूकोनाजोल डेढ़ सौ एम जी की एक गोली हफ्ते में एक बार दी जाती है। अगर पेशेंट वीक हो गया है तो उसको मल्टीविटामिन के सप्लीमेंट दिए जाते हैं। बोन्स में वीकनेस आ जाती है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, कैल्शियम की टैबलेट दी जाती है। अगर पेशेंट को खून की कमी हो गई है यानी कि एनीमिया हो गया है तो खून की कमी को दूर करने के लिए आयरन के सप्लीमेंट दिए जाते हैं, जैसे कि टैबलेट आती है, सिरप भी दे सकते हैं।
एक सिरप आती है हिमालय की, इवी केयर, इसको टेन एम एल सुबह शाम दो से ढाई महीने रेगुलर लेनी चाहिए, जिससे कि आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। ज़्यादा मात्रा में वेजिटेबल्स, फ्रूट लें, फ्रूट जूस भी ले सकते हैं और कुछ परहेज भी करने चाहिए, जैसे कि तला भुना मिर्च मसाले वाली चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें। बाहर की चीज़ें खाना बंद कर देनी चाहिए। आप घर का खाना खाइए और साफ सफाई का ध्यान रखिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा अगर पेड़ों में दर्द होता है, सूजन आ जाती है, क्या कारण होते हैं इसके, क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस Video ko like करें, चैनल पर नए subscribe जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।